Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि whatsapp पर डिलीटेड मैसेज को अगर हम पढ़ना चाहें तो किस तरीके से और कहां से पढ़ सकते हैं बिना ऐप के। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। जैसा कि मान लीजिए फ्रेंड्स, whatsapp बिजनेस से मैंने यहाँ पर मैसेज किया था और यहाँ पर whatsapp पर मैं मैसेज सेंड करने से पहले ही whatsapp बिजनेस से डिलीट कर दिया हूँ, तो इस तरीके से देखने को मिल जाता है। या हो सकता है आपका कोई फ्रेंड मैसेज किया हो whatsapp पर इस तरीके से और मैसेज आपने सेंड न किया हो, उसके पहले ही उस, उसने डिलीट कर दिया हो मैसेज को। तो अगर आप whatsapp के डिलीटेड मैसेज को यहाँ पर पढ़ना चाहते हैं तो किस तरीके से पढ़ सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो फ्रेंड्स, whatsapp पर डिलीटेड मैसेज को दोबारा से पढ़ने के लिए आपको एक सेटिंग ऑन करनी पड़ेगी। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है। अब सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ऐप नोटिफिकेशंस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फर्स्ट नंबर पे, इस पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर आपके whatsapp का इस तरीके से चेक कर लीजिएगा कि इस तरीके से ऑफ होगा नोटिफिकेशन, तो इसे पहले तो ऑन कर देना है, पहला काम तो ये करना है। सेकंड काम, आपको यहाँ से थोड़ा सा बैक होके यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, अगर ये आपका इस तरीके से ऑफ होगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से अब आपको बैक हो जाना है, इस तरीके से बैक हो जाना है, ये सेटिंग कर लेनी है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर मान लीजिए मैं whatsapp मैसेंजर से यहाँ पर कोई भी मैसेज इस तरीके का करता हूँ, जैसा कि हाई का मैंने मैसेज किया और यहाँ पर जैसे ही सेंड हुआ फ्रेंड्स, मैंने वहाँ सेंड किया करने से पहले ही यहाँ पर मैं इस तरीके से डिलीट कर देता हूँ। इस तरीके से जैसा कि आप देख सकते हो whatsapp बिजनेस से मैंने यहाँ पर मैसेज किया हाई का और ये मैंने डिलीट भी कर दिया। अब मैं अपने whatsapp पर जाता हूँ तो देखता हूँ कि ये मैसेज डिलीटेड हो चुका है होगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये मैसेज मेरा डिलीट हो चुका है। यहाँ पर दो बार मैंने मैसेज किया था जो कि डिलीट हो चुका है। अब इस मैसेज को मुझे पढ़ना है, जैसा कि मान लीजिए इस मैसेज को तो नहीं पढ़ सकते हैं क्योंकि मैंने नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया था। अब नोटिफिकेशन को मैंने ऑन कर लिया है और ये मैसेज हाई का सेंड किया था जो कि यहाँ पर देखने को नहीं मिला, डिलीटेड दिखा रहा है। तो यहाँ से आप, आपको देखने के लिए इस मैसेज को यहाँ से आपको बैक हो जाना है और उसी सेटिंग के ऐप पर ओपन कर लेना है। सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन के ही ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नोटिफिकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, ये मैसेज जो डिलीट हुआ होगा आपके whatsapp में वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यानी कि आपने कोई मैसेज सेंड किया और उस मैसेज को आपने सीन नहीं किया, उसके पहले ही आपका फ्रेंड डिलीट कर दिया, तो वो अगर ये आप इस तरीके से ऑन रखेंगे तो यहाँ पर वो मैसेज देखने को मिल जाएगा कि आपका फ्रेंड क्या मैसेज किया था, यानी कि डिलीटेड मैसेज को आप इसी तरीके से पढ़ सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।